हलो फ्रेंड्स आपका स्वक्तर तुरुष्टिका किचन्स में बरसात के मोसम में चींटियों का आना आम बात होती है आप सभी ने नोटिस किया होगा कि जब भी बारिस आती है तो हमारे घर पे चींटियां आने लग जाती है चाए हम घर की कितनी भी साफ सफाई क्यों ना रखे बहुत सारी साफ सफाई रखने के बावजूद भी चींटियां कीडे मिकोडे दिखाई देने लग जाते हैं जैसे कि किसी के खाने में देखने को मिलते हैं तो किसी के चीनी या फिर चावल के डिबों में लग जाते हैं और ये एक बार लगने के बाद बहुत हार्ड होता है इनको छुडाना और जहां भी नीचे मिठा गिर जाता है तो मिठे के पास तो बहुत ही जल्दी ये आ जाती ह और चीनी वगेरा में गिरने के बाद हम चीनी का यूज भी नहीं कर सकते आसानी से तो हमें बहुत प्रोब्लम होती है और इसी प्रेसानी का मैं एक छोटा सा ग्रेलून उसका लेकर आई हूँ जिसे यूज करके हम चीन्टियों को बगा सकते हैं चीन्टियां चाहिए हमारे दिवार के अंदर से आती हो उनको भी हम रोक सकते हैं और वो कभी भी नहीं आएगी तो फ्रेंट्स वीडियो को एंड तक देखना जिसे बहुती आसानी से आपको समझवे आ जाएगा बहुती आसान है इसको बनाना तो सबसे पहले हमने लिया है यहां पे एक डिबी तो आ यहां पर हमने चार कपूर की गोलिया को ले लिया है और अब हम इस पोलिथिन के अंदर इसको डाल कर अच्छे से कूट कर एक महिन पाउडर बना लेती हैं और फ्रेंट्स यहां पर मैं आपको बता दूँ कि इस कपूर की महक इतनी गहरी होती है आप कभी भी सुगंद ले लेना है और इसके सुगंद से चींटिया आसपास भी नहीं मन रहेगी तो यहां पर हमने कपूर का पाउडर बना लिया है और अब हम इसके साथ लेंगे चार से पाउडर बना लिया है अब इतना कुछ तयार होने के बाद फ्रेंट्स हमें लेना है एक बरतन बरतन लेने के बाद हम उसमें डालेंगे एक गिलास पानी और गेस के उपर हम बगोने को रखकर गेस को हम कर देंगे और इस पाने को हमें करना है गुन गुना यानि इसको बोईल होने देना है और बोईल होने के बाद हमें जो पेष्ट अभी बनाया था कपूर का लोंग क तो वो पेश्ट हम इसके अंदर मिला देंगे तो यहां पर पानी बॉइल हो गया है तो अब इसके अंदर हम जो हमने अभी पेश्ट बनाया है कपूर का और लोंग का तो वो पेश्ट हम इसके अंदर डाल देती है अब हम गेस को कर देंगे ओफ ओफ करने के बाद हम पांस मि हम मिलाएंगे इसमें एक चमस नमक नमक फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा तिखा होता है तो हमने जो आइटम इसमें डाले हैं तो वो बहुत हाल धवर करेगा यानि चींटियों को बगाने में बहुत ही ज़्यादा मदद करेगा अगर एक बार आपने इस नुस्के को अपना कर अपने घर के अंदर यूज कर लिया तो चींटिया नहीं आएगी अगर आई है तो वो भी चली जाएगी तो यहाँ पर हमने इस पेश्ट को अच्छे से बना कर इसको मिला लिया एक चमस से जिससे क्या है कि कपूर और नमक लोंग आपस में अच्छे से मिल जाई और इसको अंदर इस पाने को हम बर देती है और फिर हमें इसको बोटल को टाइट से हमें बंद कर देना है और उसके बाद मैं आपको बताती हूँ कि कैसे इस बोटल से हम इस प्रे करेंगे स्प्रे करनी है तो हमें इस तरीके से इसको छिड़काव करना है जैसे कि कई वार गेट के पीछे आ जाती है या फिर दिवार के साइड आती है या फिर जो हमें में गेट होते हैं उनके पास भी आ जाती है तो जहां भी आपको चींटिया दिखाई दे उनकी ऊपर इस तरीके इस पाने का छिड़काव करना है जिससे चींटिया तूरंत भाग जाएगी और वापिस नहीं आएगी तो फ्रेंड्स उमीद करती हूँ कि वीडियो अच्छी लगी है वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए फेमिली और दोस्तों के साथ वीडियो को सेर कीजिए और चैनल पर पहली बार आएए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए जिसे इसी तरिके की न्यू न्यू वीडियो आपको मिलती रहे थैंक यू फोर वोचिंग